भारत और बांग्लादेश के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला मैच आज चेन्नई के चिदम्बरम स्टेडियम में खेला जा रहा है। बांग्लादेश ने टॉस जीता और टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला लिया। दोनों ही टीमों ने प्लेइंग इलेवन में तीन-तीन पेसर्स को मौका दिया है। टॉस गंवाकर पहले बल्लेबाजी कर रहे भारतीय टीम ने छठे ओवर में ही अपने कप्तान को गंवा दिया। रोहित शर्मा सिर्फ छह रन बनाकर आउट हो गए। सिर्फ तीन मैच पुराने तेज गेंदबाज हसन महमूद ने हिटमैन को स्लिप पर फंसा दिया। रोहित शर्मा के बाद शुभमन गिल और विराट कोहली चलते बने। खबर लिखे जाने तक मात्र 40 रनों में ही इंडिया के तीन धुरंधर आउट हो चुके हैं। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, इंडिया की स्थिति गंभीर है और इंडिया मैच में फंसती दिख रही है। भारत की प्लेइंग 11 की बात करें तो रोहित शर्मा कप्तान, यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, विराट कोहली, केएल राहुल, ऋषभ पंत विकेटकीपर के तौर पर, रविंद्र जडेजा, रविचंद्र अश्विन, जसप्रीत बुमराह, आकाशदीप और मोहम्मद सिराज, ये 11 खिलाड़ी जो भारतीय टीम की ओर से खेल रहे हैं। वहीं अगर बांग्लादेश की बात की जाए तो बांग्लादेश की प्लेइंग 11 में शादमान इस्लाम, जाकिर हसन, नजमुल हुसैन शांतो जो कप्तान है टीम के, मोमिनुल हक, मुशफिकुर रहीम, शाकिब अल हसन, लिटन दास विकेटकीपर हैं, मेहदी हसन मिराज, तस्कीन अहमद, हसन महमूद और नाहिद राणा को टीम में शामिल किया गया है। साथियों, आपको बताते चलें कि बतौर हेड कोच गौतम गंभीर की ये पहली टेस्ट सीरीज है। Wicket keeper Rishabh Pant car accident के बाद पहली बार टेस्ट क्रिकेट खेल रहे हैं। भारतीय टीम छह महीने बाद टेस्ट खेलती नजर आ रही है। वहीं अगर बांग्लादेश की बात की जाए तो बांग्लादेश की टीम ने पाकिस्तान का ऐतिहासिक क्लीन स्वीप किया है और वही कर कर लौटे हैं। हेड टू हेड की बात करें तो बांग्लादेश की टीम भारत से अब तक एक भी टेस्ट नहीं जीत पाई है। दोनों टीमों के बीच तेरह टेस्ट खेले गए, जिसमें से ग्यारह मैच भारत जीता है। घर पर भारत का बेजोड़ रिकॉर्ड रहा है। पिछले बारह साल में टीम एक भी टेस्ट सीरीज घर पर नहीं हारी है। आपको क्या लगता है, क्या टीम इंडिया इस मैच में उभर पाएगी? क्या इंडिया बांग्लादेश को मात दे पाएगी? हालांकि टेस्ट मैच है, लंबा मैच है, लंबा चलना है और भारत का हर एक खिलाड़ी धुरंधर है। कौन कब चल जाए कहना मुश्किल है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो जाने से पहले पेज को फॉलो कर लीजिए और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।